जी है नमस्कार दोस्तों आप सभी जगर एमिस दोनी को अच्छे कैप्टन अच्छे क्लारी मानती हूँ तो वीडियो को जरूर लाइक ही जिएगा लेकिन आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे सी इसको सांदार जीत मिलने के बाद आपको याद होगा रूतू राज ग जो की कवा क्या रहे हैं कप्तानी छोरने पर किया दोस्तों काफी जदा बरी खुलासा वाली बात और दे दिये बहुती बरी बयान आपको याद होगा जो की मैंसिंग धोनी काफी जदे अच्छे कैप्टन बनेते और उसके बाद कैप्टन बदला ही नहीं खुझ से रहना स कप्तानी करा थे जटेया से कप्तानी करा थे और इस बार रूतु राजग्रेक वार्ड से कप्तानी करा दिये लेकिन आपको बता दे बिराड कोली का भी आ गया इस पर बरा बयान क्योंकि ब्रोही सर्मा नहीं चाते थे जो कि हम कप्तानी से हटा दिया गया था उसके बाद और एमेस धोनी ने इस मुकाबले में कप्तानी खुश से छोरी है और ग्राड को लिकरें धोनी की वज़ा से इस मुकाबले को हारे क्योंकि धोनी ने कप्तानी छोर देती फिर भी कप्तानी इसमें कर रहे थे पूरा क्वाइंस्टेबल उनके ही नाम होता और उनकी बयान सुन लेंगे क्योंकि अगले साल हम सन्यास लेंगे तो कौन टीम का सम्हाल पाएगा तो यहीं खिलारी है जो की टीम को कमान को सम्हाल पाएगा और सीवं दूबे ने इस काबले में संदार पारे खेले भले ही रूतू राजगे एक बार इसमें फॉलाप रह नहीं चले लेकिन बहुत अच्छा परदसन रहा तो चलिए दोस्तों आई होपीज अगर वीडियो पसंद आए वीडियो अच्छे लगे जरूर से वीडियो को लाइक करें और चैनल पर न कि एगाओ